Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वसंत पंचमी वाले दिन आप लोगों को क्या-क्या कार्य नहीं करने चाहिए। हिंदू कैलेंडर के अनुसार वसंत पंचमी का पर्व हर साल माघ महीने के पांचवें दिन मनाया जाता है। यह त्यौहार वसंत ऋतु के आने का सूचक माना जाता है। वसंत पंचमी का त्यौहार खास तौर से मां सरस्वती के लिए जाना जाता है। इस दिन से होली की भी शुरुआत मानी जाती है। वसंत पंचमी पर विद्या की देवी मां सरस्वती की पूजा अर्चना करी जाती है। वसंत पंचमी पूजा छात्रों और कलाकारों के लिए काफी महत्वपूर्ण होती है। देवी सरस्वती को ज्ञान का, कला का, बुद्धि, गायन, विद्या का प्रतीक माना जाता है। वसंत पंचमी का दिन पढ़ने और लिखने की शुरुआत के लिए शुभ माना जाता है। मगर वसंत पंचमी के दिन आप लोगों को पता होना चाहिए है कि उस दिन भूल कर भी क्या-क्या कार्य नहीं करें या फिर कुछ नियम आप लोगों को पता होने चाहिए। जो लोग वसंत पंचमी के दिन पूजा पाठ करते हैं, साथ ही व्रत रखते हैं, तो सबसे पहले उन्हें यह बात का मालूम होना चाहिए कि उस दिन भूल कर भी आप लोग मांस मदिरा का सेवन ना करें। साथ ही वसंत पंचमी के दिन बिल्कुल भी ना सोएं। जो विद्यार्थी हैं वह उस दिन नई किताब पुस्तक खरीद के लाके सरस्वती माँ के चरणों में रखें और फिर अपनी विद्या शुरू करें। वसंत पंचमी के दिन सुबह सुबह सबसे पहले गणेश भगवान की पूजा करें, फिर सरस्वती माता की पूजा अर्चना करें और हो सके तो भोलेनाथ के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर जल अवश्य ही अर्पित करें। पूजा करते समय आप लोगों को कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे कि पूजा में दीपक सही जगह रखें। घी का दीपक हमेशा दाईं तरफ और तेल का दीपक बाईं तरफ रखना चाहिए। जल पात्र, घंटा, धूपदानी जैसी चीजें हमेशा बाईं तरफ रखनी चाहिए। भगवान को स्नान कराते समय चंदन टीका करते हैं। इस दौरान ध्यान रखें कि देवी देवताओं को हमेशा अनामिका यानी कि हाथ की तीसरी उंगली से ही तिलक या सिंदूर लगाएं। आप लोगों को यह भी पता होना चाहिए कि सरस्वती माता की पूजा पाठ करते वक्त आप लोग माँ काली और माँ लक्ष्मी की पूजा करना ना भूलें। हो सके तो इस दिन आप लोग दुर्गा सप्तशती का पाठ अवश्य ही करें। भगवान के चरणों की चार बार आरती करें, नाभि की दो बार और मुख की एक या तीन बार आरती करें। इस प्रकार माँ सरस्वती के समस्त अंगों की कम से कम सात बार आरती करनी चाहिए। पूजन कर्म और आरती पूरी होने के बाद उसी स्थान पर खड़े होकर तीन परिक्रमाएं अवश्य करनी चाहिए।
घर के मंदिर में वसंत पंचमी वाले दिन सुबह एवं शाम को दीपक अवश्य ही प्रज्वलित करें। एक दीपक घी का और एक दीपक तेल का अवश्य ही प्रज्वलित करें। पूजा करते वक्त आसन के लिए ध्यान रखें कि बैठने का आसन आपका ऊनी हो तो अच्छा रहेगा। जब भी आप सरस्वती माता की पूजा करें तो पूर्व पूजा हमेशा पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख करके करनी चाहिए। यदि संभव हो तो सुबह छः से आठ बजे के बीच में पूजा अवश्य करें। आमतौर पर फूलों को हाथों में रखकर हाथों से भगवान को अर्पित किया जाता है, ऐसा नहीं करना चाहिए। फूल चढ़ाने के लिए फूलों को किसी पवित्र पात्र में रखें और इसी पात्र में आप लेकर इसको देवी देवताओं को अर्पित करें। माँ लक्ष्मी को विशेष रूप से कमल का फूल अर्पित किया जाता है, तो हो सके तो इस दिन माँ लक्ष्मी को भी आप कमल का फूल अर्पित कर सकते हैं। आप लोगों को यह भी ध्यान रखना पड़ेगा कि माँ सरस्वती की जब आप पूजा अर्चना कर रहे हों तो उनको आप लोग दीपक जब प्रज्वलित करेंगे तो उसमें गुग्गल, लोबान और अष्टगंध भी डाल सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर परिवार में जो भी नेगेटिव एनर्जी है वह दूर चली जाएगी और एक सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश करेगी। आप लोग सुबह सुबह नहा धोकर स्नान आदि से निपटने के बाद पूजा अर्चना करें और वसंत पंचमी वाले दिन आप लोगों को पता होना चाहिए है कि इस मौके पर लोग पीले रंग के कपड़े पहनते हैं। हिंदू पंचांग के मुताबिक पंचमी तिथि सूर्योदय और दोपहर के बीच रहती है। वसंत पंचमी पर मां सरस्वती की पूजा करते समय सरस्वती चालीसा का पाठ अवश्य ही करें। वसंत पंचमी का पूजा का मुहूर्त सुबह सात बज के सत्रह मिनट से शुरू है। इसकी अवधि पाँच घंटे पंद्रह मिनट तक रहेगी। पंचमी तिथि की शुरुआत 21 जनवरी 2018 रविवार को तीन बज के तैंतीस मिनट से है और इसकी समाप्ति 22 जनवरी 2018 सोमवार को चार बज के चौबीस मिनट को दोपहर के वक्त बताई गई है। इस त्यौहार पर पीले रंग का महत्व बताया गया है क्योंकि बसंत का पीला रंग समृद्धि, ऊर्जा, प्रकाश और आशीर्वाद का प्रतीक है। इसलिए इस दिन पीले रंग के कपड़े पहनते हैं और व्यंजन भी बनाते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।